गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि digipay आप लोगों को कितना कमीशन देता है, कितना विड्रॉल करते हैं तो आप लोगों को कितना का कमीशन डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप लोगों को digipay इंस्टॉल करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और csc से जुड़े सभी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक करके अपने बी ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को digipay अगर यूज करते हैं तो आप लोगों को समझ में नहीं आता होगा कि कमीशन हमको आखिर कितना मिल रहा है। तो दोस्तों हम आप लोगों को बता दें, यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन अमाउंट दिया जाता है, ट्रांजैक्शन अमाउंट अगर आप एक सौ रुपये से नीचे का कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको कोई भी कमीशन नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं जीरो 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 आपको मिलेगा। उनके बाद जैसे ही आप एक सौ से ऊपर करते हैं तो यहाँ पे आपको जीरो पॉइंट तीन दो परसेंट आपको बी शेयर होता है, जिसमें आपको जीरो पॉइंट वन सिक्स आपको इसका टीडीएस पे करना पड़ता है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री जीरो आपको पेमेंट मिल पाता है। उनके साथ ही आप यहाँ से दो सौ रुपये से ऊपर का ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको बहत्तर पैसा का कमीशन मिलता है और तीन सौ से ऊपर का ट्रांजैक्शन पे आपको यहाँ पे एक रुपये बारह पैसा का कमीशन मिलता है। और वहीं पे आपको हम दिखा दें कि चार सौ पे आपको एक रुपया बावन पैसा मिलता है, जिसमें आपको यहाँ पे कमीशन के साथ साथ आपको टीडीएस भी पे करना है। और उनके बाद जो नेट बीएलई शेयर होता है वो आपको यहाँ पे एक रुपया चौवालीस पैसा का कमीशन तीन सौ रुपये पे आएगा। अब देखिए यहीं पे पाँच रुपये पे आपको जो नेट बीएलई कमीशन होता है वो होता है यहाँ पे एक रुपया बिरासी पैसा। उनके साथ आपको एक हज़ार पे जो कमीशन मिल जाता है वो तीन रुपये बिरानवे पैसा होता है, जिसमें आपको टीडीएस पे करना होता है जीरो पॉइंट नौ सिक्स परसेंट। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो आपको नेट बीएलई शेयर मिलता है वो आपको तीन रुपये बहत्तर पैसा मिलता है। इसी टाइप से अगर आप दो हज़ार का ट्रांजैक्शन करते हैं तो कोई भी दो हज़ार के ट्रांजैक्शन पे आपको यहाँ पे सात रुपये का कमीशन मिल जाता है। उनके साथ तीन हज़ार, जैसे ही आप तीन हज़ार यहाँ से देख सकते हैं, आपको अगर छब्बीस सौ से ऊपर का ट्रांजैक्शन करना स्टार्ट कर देते हैं तो आपको यहाँ से दस रुपये का कमीशन स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ पे हम आप लोगों को बता दें तीन हज़ार से ऊपर का कोई भी ट्रांजैक्शन अगर आप करते हैं तो आपको यहाँ पे ग्यारह रुपये से प्लस का बोनस मिलेगा। जो भी आपको कमीशन मिलेगा वो ग्यारह रुपये से लेकर के आपको यहाँ पे देख सकते हैं जो कि ग्यारह रुपये बिरानवे पैसा दिया हुआ, जिसमें आपको पचास पैसा यानी उनसठ पैसा आपको टीडीएस पे करना है और ग्यारह रुपये बत्तीस पैसा आपके वॉलेट में ऐड हो जाएगा। और यहाँ पे हम बता दें आपको तीन हज़ार से यहाँ पे देख सकते हैं इक्कीस सौ छब्बीस सौ से लेकर के तीन हज़ार के बीच में आपको दस रुपये से लेकर के साढ़े ग्यारह रुपये तक का कमीशन आपको अर्न हो जाता है। वहीं पे आपको दो हज़ार से लेकर के पच्चीस सौ के बीच में आप लोगों को सात रुपये से लेकर के नौ रुपये तक का हाईएस्ट कमीशन देखने को मिल जाता है। और यहीं पे हम आपको लोगों को बता दें पंद्रह सौ से लेकर के दो हज़ार के बीच में आप कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो आप पाँच रुपये से लेकर के सात रुपये तक का आकर्षक कमीशन पा सकते हैं। उनके साथ ही आपको हम बता दें कि कोई भी अगर ट्रांजैक्शन एक हज़ार से लेकर के पंद्रह सौ के बीच में करते हैं तो आप तीन रुपये से लेकर के पाँच रुपये तक का कमीशन अर्न कर सकते हैं। यहीं पे आपको हम बता दें एक सौ रुपये से लेकर के अगर एक हज़ार तक का कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो आप एक रुपये से लेकर के तीन रुपये तक का कमीशन अर्न कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आप लोगों को ये कमीशन समझ में आया होगा। समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया सब्सक्राइब करके वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, पीएलई ग्रुप के साथ जरूर शेयर कर दीजिए।